अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आ गई हूँ आप सबके सामने एक और नया वीडियो लेके। तो आज मैं एक fresh eye eye makeup look create करने जा रही हूँ। जैसे आप देख सकते हैं मैंने आई भी क्रिएट करके रखा हुआ है। तो चले हम अपने वीडियो के स्टार्ट करते हैं। तो मैंने पहले बेस उस लगा के मैंने आईब्रो और आई ओपन आइज़ बना रही हूँ, तो वो मैंने क्रिएट करके रख लिया है। अब इसके बाद से मैं सबसे पहले ये देखिए, मैं सिवाना का जो मेरे पास कंटोर और हाइलाइटर का पैलेट है मैं वो ले रही हूँ। इसमें से जो ये गोल्ड शेड है हाइलाइटर का, मैं ये गोल्ड शेड ले रही हूँ। देखिए ये गोल्ड शेड लेके, और ये बिल्कुल सेंटर में देखिए, ये जैसे आई बॉल है ना, आई बॉल, आई बॉल के बिल्कुल सेंटर में आपको इसे अप्लाई करना है। इसे बिल्कुल सेंटर में ही आपको अप्लाई करना है, ये ध्यान रखें आप, बिल्कुल सेंटर में ही अप्लाई करना है। ये देखिए ऐसे मैंने अप्लाई कर लिया है, आपको भी बिल्कुल ऐसे ही अप्लाई करना है। इसके बाद से हम एक फ्लैट ब्लेंडिंग ब्रश लेंगे। देखिए ये मेरा फ्लैट ब्लेंडिंग ब्रश है, मैं ये लूँगी। और उसके बाद से कंटोरिंग में जो सबसे लाइट सेट कंटोर है, ये कंटोर में से मैं अपने ब्रश में पिक करूँगी और डस्ट आउट करूँगी। उसके बाद से मैं अपने आईज़ पे एक शैडो क्रिएट करना है, आपको एक लाइन क्रिएट करना है ताकि वो वहाँ से एक शैडो क्रिएट हो जाए। अच्छी तरीके से उसे ब्लेंड कर लें आप, अच्छी तरीके से ब्लेंड करना ये भी ध्यान रखें, बिल्कुल थोड़ा सा ज़्यादा या कम ना हो तो ये अच्छी। फिर इसमें से बिल्कुल ये बिल्कुल लाइट और ये दोनों मिक्स करके डस्ट आउट। कभी भी आप जब Eyemakeup क्रिएट कर रहे हैं तो एक बात ध्यान रखना है आपको कि आप अपने ब्रश को डस्ट आउट करके ही करें। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हैं तो वो जो जितना आपका आई शैडो है वो फॉल आउट होने लगता है, इसीलिए डस्ट आउट कर दे ताकि जितना एक्स्ट्रा है वो आपका, जितना एक्स्ट्रा आपका जो आई शैडो आ गया है वो सारा रिमूव हो जाए ब्रश से। ये देखिए बिल्कुल लाइट सा ये मैंने कर लिया, ये हो गया। अब इसके बाद से मैं अपना लोरेक कंपनी का जो आई शैडो पैलेट है मेरा, ये मैं आई शैडो पैलेट ले रही हूँ। और इससे मैं ये देखिए जो पिंक है ना, पिंक और ये ऑरेंज, ये दोनों सेट को मैं मिक्स करके अप्लाई करूँगी। इसकी क्वांटिटी ज़्यादा लेंगे और इसकी बिल्कुल कम लेंगे। अब बस डस्ट आउट करेंगे। डस्ट आउट करके आपको यहाँ से अच्छी तरीके से अप्लाई करना है। ये देखिए इसको अच्छी तरीके से आपको अप्लाई करना है। ये देखिए, अब इसके बाद से ये पीच कलर में जो पिंक है वो लेंगे और ये जो बिल्कुल बेबी पिंक टाइप का है ये ये दोनों शेड हम मिक्स करके लेंगे और डस्ट आउट करने के बाद हम कॉर्नर से इसे ब्लेंड करना शुरू करेंगे। अच्छी तरीके से ब्लेंड करते जाएंगे और ये ध्यान रखें कि हमेशा कोई भी Eyemakeup बनाते हैं उसका आई कॉर्नर से ही, मतलब आउट ऑफ कॉर्नर जो होता है वहाँ से ब्लेंड करते हुए हम इनर कॉर्नर की तरफ जाते हैं। तो ये हमेशा ध्यान रखें, इस Eyemakeup में भी आपको आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करना है, उसके बाद से इनर कॉर्नर तक लेकर आना है। ये कर लें। इसके बाद से हम ब्रश को एक अच्छे टिश्यू पेपर में अच्छे से क्लीन कर लिए, मतलब पूरी तरीके से आपको ब्रश को क्लीन करना है अगर आप एक ही ब्रश से काम कर रही हैं तो। इसके बाद से मैं फिर से कंटूर वाला पैलेट लूँगी और इसमें जो पिंक शेड में कंटूर है उसे मैं ब्रश में पिक करूँगी और अपने जो Eyemakeup में आउटर कॉर्नर से इसे ब्लेंड करते हुए मैं इसे अच्छी तरीके से इनर कॉर्नर तक लेके जाऊँगी। आप ध्यान रखें कि आउटर कॉर्नर पे अच्छे से ब्लेंड करना है, उसके बाद से हम इनर कॉर्नर तक आएंगे उसे ब्लेंड करते हुए। अच्छी तरीके से ब्लेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं इसे चारों तो मैं इसे आउटर कॉर्नर के साथ साथ इनर कॉर्नर पे ब्लेंड कर रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितना प्यारा सा लुक आ रहा है इसका करने के बाद। इसे थोड़ा डार्क कर लें ताकि ये मतलब इसका लुक हो बहुत ही खूबसूरत दिखे, इसलिए ये मैं थोड़ा डार्क कर रही हूँ। अच्छी तरीके से आप ब्लेंड करें। Eyemakeup में हमेशा ध्यान रखें कि आपको ब्लेंडिंग बहुत ही अच्छी तरीके से करना है। ये जो पिंक शेड है, ये पिंक शेड को मैं ब्रश में पिक करूँगी और डस्ट आउट करके मैं आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करते हुए इनर कॉर्नर तक लेके जाऊंगी। ये Eyemakeup मैं fresh look eyemakeup है, इसीलिए मैं इसमें जितना हो सके लाइट पिंक सा और as a fresh look create करना चाहती हूँ, इसीलिए इसे ज़्यादातर मैं कोशिश कर रही हूँ ये थोड़े पिंक साइड पिंक कलर में ज़्यादा दिखे, बहुत ज़्यादा पिंक नहीं लेकिन एक नेचुरल सा fresh look दिखे, इसीलिए मैं इसमें पिंक शेड ही ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ। अच्छी ब्लेंड कर लो। अब इसके बाद से हम फिर से पिंक शेड में बिल्कुल लाइट सा लेंगे और डस्ट आउट करके इसे फिर से हम अच्छी तरीके से ब्लेंड करेंगे। जहाँ जहाँ आपको कम लगता हो वहाँ पे अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लें अपना आई शेडो लेके। ये देखिए मैंने ब्लेंड कर लिया, देख रहे हैं। इसके बाद से हम फिर से कंटूरिंग वाला पैलेट लेंगे ताकि ये थोड़ा और डार्क कर सकते हैं। देखिए कंटूर का पैलेट लेके मैं थोड़ा जो डार्क है शेड पिंक के जो शेड में है वो लूँगी और इसे अच्छी तरीके से इसमें ब्लेंड करूँगी ताकि ये और भी डार्क और खूबसूरत सा Eyemakeup क्रिएट हो जाए इसमें। मैं इसमें देखिए ये हो गया। अब इसके बाद से हम इस तरीके के कोई भी स्पंज वाला स्पंज लेकर और अपन जो मैंने गोल्डन कलर का हाइलाइटर जहाँ यूज़ किया था उसे थोड़ा डार्क कर देंगे ताकि वो भी अच्छी तरीके से उभरा हुआ दिखे। अच्छी तरीके से आप भी डार्क करें, जैसा मैं डार्क कर रही हूँ वैसे आप भी थोड़ा अच्छी तरीके से इसे डार्क कर दें। बस ये हो गया। इसके बाद से आपको एक अच्छी अच्छा ब्लेंडिंग ब्रश लेके, जो जिससे मैं ब्लेंडिंग ब्रश ब्लेंड कर रही हूँ वो ब्रश लेके कंटोरिंग में से थोड़ा लेकर अब उसे अच्छी तरीके से अब ब्लेंड करना है ताकि जो एक्स्ट्रा आपका हाइलाइटर आ गया है वो अच्छी तरीके से मर्ज हो जाए, कहीं से वो एक्स्ट्रा दिखे ना और अच्छी तरीके से उसमें फिनिशिंग आ जाए। इसलिए आपको आउटर कॉर्नर और इनर कॉर्नर दोनों तरफ से अच्छी तरीके से ब्लेंड करना है ताकि वो अलग से ना दिखे। यदि अच्छे से ब्लेंडिंग करने के बाद अच्छे से ब्लेंडिंग कर लें आप। ये देखिए देखें अच्छे तरीके से ब्लेंडिंग हो गया। अब इस Eyemakeup को थोड़ा शार्प कैसे बनाएंगे ये भी मैं आपको बता दूं। यहाँ किनारे से मैं इसे शार्प बनाऊंगी, क्लीन करूंगी वहाँ पे। देखिए कैसे क्लीन भी कर सकते हैं आप। ये देखिए इस ब्रश में मैं थोड़ा सा आप ये ब्रश में मैंने कंसीलर लिया है। कंसीलर लेके आप इस तरीके से अपने Eyemakeup को शार्प भी बना सकते हैं। जो हम कॉर्नर से शार्प करते हैं ना, वो इसी तरीके से शार्प किया जाता है। तो ये देखिए इसी तरह आप क्लीन करके शार्प कर लें। ये देखिए मैंने अच्छी तरीके से क्लीन करके शार्प कर लिया। देखिए यहाँ पे हम थोड़ा सा ब्लैक सेड लेंगे। ब्लैक सेड लेके हम आई के जो आउटर कॉर्नर है, आउटर कॉर्नर से शुरू करेंगे। आई के नीचे पार्ट्स में जहाँ ओपन होता है आपका नीचे पार्ट में थोड़ा सा ब्लैक कलर को फिल करेंगे यहाँ से, ताकि आपकी आईज़ थोड़ी बड़ी और खूबसूरत दिखे। तो यही हम अपने आई के जो नीचे वाला पार्ट होता है ना, जो खुला हुआ जाता है, नीचे साइड होता है, वहाँ पे करना है आपके आई कॉर्नर से लेके। देखें इस तरह आप भी कर ले जैसा मैं कर रही हूँ। आप पूरी तक आपको जहाँ तक ब्लैक करना चाहें आप कर सकते हैं। और फिर से मैं ये कंटूर का पैलेट का कंटूर लूँगी पिंक सेट का, और यहाँ से मैं इसे सेट डालते जाऊँगी बस। अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँ। इसके बाद से हम मैं फिर से वो लाइट सेट पिंक जो है वो लूँगी और इसको फिर से मैं थोड़ी सी ब्लेंड करूँगी ताकि अच्छी तरीके से मर्ज हो जाए। अच्छी तरीके से आप भी कर लें इसी। अब इसके बाद से मैं फिर से ये सिमर सेट लूँगी और इसके जो हाइलाइटर है ये, सॉरी सीमर में बोल रही हूँ, ये हाइलाइटर है। और इसे यहाँ से आपको बस मर्ज कर देना है। ये देखें, ये हो गया। ये देखें, ये करके फिर से वो मैंने फ्लैट ब्रश लिया है और ये जो पीच कलर मैंने लिया था, ये देखें, ये है जो पीच कलर में, इसे हम लेंगे फिर से और इसे ऐसे पॉइंट में ले, इसे लाइट सा इसको यहाँ से बिल्कुल लाइट लाइट आपको आई के नीचे अप्लाई करना है। ये देखिए, देखिए ये हो गया। ये देखिए, और यही ब्लैक सेट को हल्का सा हम मर्ज कर देंगे ऊपर साइड तक, बिल्कुल लाइट से आपको मर्ज करना है, ये ऊपर हो जाए बस। ये देखिए, ये हो गया। अब इसके बाद से हम आई लैशेस और आई लाइनर क्रिएट करते हैं। तो ये देखिए, ये मेरा फाइनल लुक है। तो आज का मेरा वीडियो आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम हैं इसी तरह अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये देखिए।